जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। जो मेरा आज का video है ये है defence pension पे। दोस्तों जैसा आपको पता है कि कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया और उसमें बताया कि जो आपकी OROP रिवाइज होगी वो एक सात दो हज़ार उन्नीस से होगी, तो इसमें आपकी पेंशन रिफिक्स करी जाएगी और एरियर भी दिया जाएगा एक सात उन्नीस से। दोस्तों एक मेरे पास एक टेबल आई है, ये टेबल मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में आई थी, तो किसी पेंशनर ने मुझे बताया कि सर आप एक बार इस पर भी video बना दीजिए, क्या इस टेबल के अनुसार आपको बढ़कर पेंशन मिलेगी एक सात दो हज़ार उन्नीस से। दोस्तों पहले मैं आपको इसका सब्जेक्ट समझाता हूं और बाद में मैं आपको ये टेबल समझाऊंगा लैपटॉप में। दोस्तों इसका सब्जेक्ट है, जो टाइटल है वो है probable chart of revised OROP basic with effect from एक सात दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों इस टेबल में क्वालिफाइंग सर्विस मेंशन है और उसी पे रैंक के आधार पर यहाँ पे बेसिक पेंशन मौजूद है। दोस्तों इसके अकॉर्डिंग कह रहे हैं कि इसी टेबल के अकॉर्डिंग सबको पेंशन मिलेगी, जो रिवाइज पेंशन होगी एक सात दो हज़ार उन्नीस से इसी टेबल के अकॉर्डिंग होगी। तो दोस्तों ये टेबल सही है या गलत है, रियल है या फेक है, इसके बारे में कोई नहीं जानता है। तो दोस्तों इस टेबल को मैंने रीड किया और इस टेबल के बेस पर मैंने कैलकुलेशन किया कि जो इसमें अमाउंट मेंशन है क्या वाकई में वो सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग है या नहीं है। दोस्तों जैसे इसमें लिखा है कि एक सिपाही की पच्चीस दो सौ बीस होगी पेंशन, नायक की छब्बीस चार सौ दस, havildar की उनतीस दो सौ, नायब सूबेदार की पैंतीस अस्सी, इसके अकॉर्डिंग ये बढ़ी हुई पेंशन है। लगभग सात से आठ हजार रुपये का यहाँ पे फर्क देखा जा सकता है। यानी जो पुरानी पेंशन थी एक सिपाही की सत्रह एक सौ तीस थी और यहाँ पे इस टेबल में दिखा रहे हैं सीधा पच्चीस हजार दो सौ बीस, यानी सात से आठ हजार रुपए का फर्क। तो दोस्तों ये तो मुझे नहीं लगता कि इस चार्ट के अकॉर्डिंग आपको पेंशन मिलने वाली है, क्योंकि ये चार्ट मुझे रियल तो नहीं लगता। लेकिन इस चार्ट की जो मैंने कैलकुलेशन करी है तो कुछ मैं आपको समझाना चाहूँगा लैपटॉप में कि ये जो चार्ट बनाया गया है ये 2.57 फिटमेंट फैक्टर के हिसाब से तो मुझे नहीं लगता है। जैसा आपको पता है कि 3.68 फिटमेंट फैक्टर भी आना था, तो दोस्तों जो आपकी पुरानी बेसिक थी ये उसी का 3.68 फिटमेंट फैक्टर इसमें इस्तेमाल करा गया है। लगभग सात से आठ हजार रुपए सबकी पेंशन बढ़ रही है इस चार्ट के अकॉर्डिंग। लेकिन ये रियल है या फेक इसके बारे में मैं नहीं जानता हूं, और इस चार्ट के अकॉर्डिंग आपको मिलेगी भी या नहीं मिलेगी ये भी कंफर्म नहीं है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इस चार्ट के अकॉर्डिंग तो आपको पेंशन नहीं मिलेगी, क्योंकि सेवन सीपीसी का जो एक्चुअल बेनिफिट है वो इतना ज़्यादा तो नहीं हो सकता जितना इसमें पाँच से आठ हज़ार रुपये का आपको बढ़कर मिलने वाला है इस चार्ट के अकॉर्डिंग। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ लैपटॉप में कि इस चार्ट में कितना अमाउंट आपका मेंशन है, और देखते हैं इसकी भी कैलकुलेशन करके जो मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे हैं इस टेबल के अनुसार और कैलकुलेशन करी है, तो मैं आपको समझाता हूँ लैपटॉप पे। आइए दोस्तों मैं लैपटॉप की तरफ आ गया हूं, तो चलिए दोस्तों मैं आपको चार्ट समझाता हूं। ये आप देख रहे हैं probable chart of revised OROP basic with effect from एक सात दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों ये चार्ट किसने बनाया है, कहाँ से आया है, इसका कुछ पता नहीं है, लेकिन इसमें जो Basic Pension मौजूद है रैंक वाइज वो सबकी सात से आठ हज़ार रुपये तक यहाँ पे बढ़ा के दे रखी है। दोस्तों अब देखिए यहाँ पे सर्विस देखिए आप, क्वालिफाइंग सर्विस सिपाही सोलह साल पे देखिए पच्चीस दो सौ बीस। दोस्तों ये मैं मान लेता हूं Basic Pension, मैं आपको अभी समझाता हूं कैलकुलेशन। मैंने इसे मान लिया Basic Pension पच्चीस दो सौ बीस, पच्चीस दो सौ बीस ये Basic Pension है, यानी इस पे डीए लगाकर आपको मिलेगा। दोस्तों ये जो चार्ट है ये सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग है या नहीं है, ये बात जानना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से इसमें पेंशन बढ़ा के दे रखी है सात से आठ हज़ार रुपये, इसका मतलब ये सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग चार्ट है, लेकिन जितनी सेवन सीपीसी में आपकी पेंशन होनी चाहिए उससे कहीं ज़्यादा इस चार्ट में मेंशन है, जो कि सही नहीं है। जो सेवन सीपीसी में आपको मिलनी चाहिए एक सिपाही को, नायक को, havildar को, इन रैंकों को, उतनी ही आपको Basic Pension या पेंशन मिलनी है, ना कि सात से आठ नौ हज़ार ज़्यादा। अब देखिए दोस्तों एक सिपाही की देखिए सोलह साल की सर्विस में पच्चीस दो सौ बीस, मैंने इसे माना Basic Pension. अब यहां पे मैं इसका करूंगा दुगना, कितना आ गया पचास चार सौ चालीस, यानी इतनी बेसिक पे सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग और उसकी आधी आपकी पेंशन। तो क्या दोस्तों एक सिपाही की जिसकी ग्रेड पे दो हज़ार है, क्या किसी सिपाही की पचास हजार से ऊपर की बेसिक पे हो सकती है? एक ये सोचने वाली बात है। दोस्तों अभी जो सिपाही नायक या फिर जो havildar आ रहा है सेवन सीपीसी में पेंशन, उसकी मैंने आपको बताया एक सिपाही की बीस हजार कुछ पेंशन है, एक नायक की इक्कीस हजार, एक havildar की बाईस हजार पेंशन है जो सेवन सीपीसी में पेंशन आ रहा है, वो सही में सेवन सीपीसी का बेनिफिट है। लेकिन इस चार्ट में देखिए दोस्तों एक सिपाही की ही पच्चीस हजार कुछ है, एक नायक की देखिए आप उन्नीस साल की सर्विस में सत्ताईस हजार एक सौ अस्सी, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? एक havildar की उन्नीस साल की सर्विस में उनतीस दो सौ, फिर बीस साल की सर्विस में उनतीस तीन सौ पचानवे। दोस्तों ऐसी नायब सूबेदार की देखिए आप चौबीस साल की सर्विस में पैंतीस हजार अस्सी, सूबेदार की अट्ठाईस साल की सर्विस में forty three thousand nine hundred forty, ऐसी दोस्तों सूबेदार मेजर तीस साल फोर्टी सेवन सिक्स हंड्रेड, सूबेदार अट्ठाईस साल forty three nine four zero, honorary lieutenant छत्तीस साल अड़तालीस सात सौ बीस, फिर ऑनरी कैप्टन तिरपन नौ सौ अस्सी, सैंतीस साल अड़तीस साल की सर्विस में। दोस्तों ये आप देख रहे हैं कि जितना भी आपका अमाउंट है वो लगभग सात से आठ हज़ार रुपये यहाँ पे बढ़ा है। दोस्तों अब दूसरी चीज़ मैं आपको समझाऊं, यहाँ पे एक havildar की बताइए उन्नीस साल की सर्विस में उनतीस दो सौ, यानी उनतीस दो सौ ये बेसिक पेंशन हमने मानी। इस पे डीए लगाकर आपको अगर मिले तो इसका अगर हम डबल करें तो आता है फिफ्टी एट फोर हंड्रेड, यानी जो सेवन सीपीसी में आपकी बेसिक होनी चाहिए थी, जितने जो अभी havildar आ रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा। तो दोस्तों इस चार्ट का मुझे लगता है कि कुछ कंक्लूजन नहीं है, किसके द्वारा ये बनाया गया है, इसका कोई मेन प्रूफ नहीं है। तो मुझे लगता है कि इस चार्ट के अकॉर्डिंग तो आपको पेंशन नहीं मिलेगी एक सात दो हज़ार उन्नीस से, क्योंकि इसमें जो कैलकुलेशन करी है सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक, बहुत ज़्यादा इसमें अमाउंट मेंशन कर रखा है बेसिक पेंशन का। बल्कि एक सिपाही की, एक नायक की, एक havildar की सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग सिपाही की बीस हज़ार, नायक की इक्कीस हज़ार कुछ और havildar की बाईस हज़ार कुछ, ये इनकी बेसिक पेंशन है जो अभी सेवन सीपीसी में पेंशन आ रहे हैं सिपाही, नायक, havildar. और इस चार्ट में कितनी मेंशन आप देख रहे हैं, पच्चीस दो सौ बीस, नायक की सत्ताईस एक सौ अस्सी, एक havildar उनतीस दो सौ। तो दोस्तों ये पॉसिबल होना मुश्किल है, ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि इस चार्ट के अकॉर्डिंग आपको पेंशन मिले। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा, आप यहाँ पे देख रहे हैं एक सूबेदार की 28 साल की सर्विस में फोर्टी थ्री नौ सौ चालीस, और पिछली OROP में कितनी थी एक सूबेदार की, thirty thousand, thirty one thousand, thirty two thousand, इतनी बेसिक पेंशन थी। मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ forty three nine four zero और एक सूबेदार साहब की पिछली OROP के अकॉर्डिंग थर्टी वन थाउजेंड समथिंग, तो कितना बारह नौ सौ चालीस का डिफरेंस, यानी सीधा जो एक सूबेदार तीस से बत्तीस हज़ार रुपये लेता है बेसिक पेंशन, सीधा उसकी तिरालीस हज़ार हो रही है। दोस्तों ये पॉसिबल होना मुश्किल है। ये चार्ट रियल है या फेक है? मेरे अकॉर्डिंग ये चार्ट रियल नहीं है, किसी ने ये टाइप करके बना रखा है, ना ही इसमें किसी का सिग्नेचर है, ना ही पीसीडीए ने इसे बनाया है, ना ही किसी सरकारी कर्मचारी के थ्रू आया है, ये किसी ने नहीं बनाया है, सिर्फ एक ये टाइप करा हुआ है किसी एक्सेल फॉर्मेट में और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बढ़ी हुई बेसिक पेंशन यहाँ पे मौजूद कर रखी है। एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको समझाऊं, एक सिपाही की पहले थी बेसिक पेंशन 6665 और इसका 2.57 कितना आया सत्रह एक सौ तीस, और यहाँ पे कितनी पेंशन है पच्चीस दो सौ बीस। एक नायक की देखिए आप पेंशन अट्ठारह चार सौ सत्ताईस और यहाँ पे कितनी मेंशन है सत्ताईस एक सौ अस्सी, अट्ठाईस सात सौ नब्बे।
यानी अब मैं आपको दिखाता हूं कितनी है यहाँ पे, सत्ताईस एक सौ अस्सी। दोस्तों अगर मैं इसका करूं 2.57 डिवाइडेड बाय 2.57, यानी कितना आ गया दस पाँच सौ पिचहत्तर। यानी ये जो पुरानी OROP थी उसकी बेसिक पेंशन से भी ज़्यादा है। यानी एक को मिल रहा है 7170 और उसका 2.57, अट्ठारह चार सौ सत्ताईस आता है। और यहाँ पे सत्ताईस एक सौ अस्सी का 2.57 यानी दस पाँच सौ पिचहत्तर। इतना आप लगा सकते हैं कि कितना इसमें बढ़ा के दे रखा है। दोस्तों ये तो एक्चुअल फैक्ट है नहीं, क्योंकि ये जो टेबल बनाई गई है ये सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग बनाई गई है, लेकिन सेवन सीपीसी का जो एक्चुअल बेनिफिट मिलना है रैंकों को, उससे कहीं ज़्यादा इसमें बना रखा है। तो ये बात हजम नहीं होती है, इसलिए इस चार्ट पे डाउट है और इसके अकॉर्डिंग तो आपको पेंशन नहीं मिलेगी। दोस्तों अब एक और चीज़ देखिए, यहाँ पे एक havildar की बनाई 20 साल की सर्विस में 29,395, 29,395। दोस्तों एक havildar की उन्नीस पाँच सौ सत्ताईस पहले उन्नीस पाँच सौ सत्ताईस और इसका अगर हम आधा करेंगे 2.57 यानी 7598। तो 7598 का अगर हम 3.68 फिटमेंट फैक्टर यूज़ करें तो कितनी आएगी, सत्ताईस हज़ार नौ सौ इकसठ, यानी इसी के आसपास। तो दोस्तों ये चार्ट किसने बनाया है इसका कुछ अता पता नहीं है, और जितनी पेंशन इसमें बढ़ा के दे रखी है 7 से आठ हज़ार रुपये तक, ये सिर्फ 3.68 फिटमेंट फैक्टर की वजह से हो सकता है। इसमें जो फिटमेंट फैक्टर यूज़ करा होगा वो 3.68 करा होगा, और जो पुरानी बेसिक पेंशन है जैसा मैंने आपको अभी दिखाया, जैसे एक किसी नायक की ले लीजिए आप 7170 और इसका तो 2.57 तो होता है अट्ठारह चार सौ सत्ताईस, लेकिन 7170 का अगर मैं 3.68 फैट फैक्टर यूज़ करूं तो आता है छब्बीस तीन सौ छियासी। तो यहाँ पे देखिए आप छब्बीस छः सौ पैंसठ या फिर सत्ताईस एक सौ अस्सी, तो इतना पेंशन में बढ़ोतरी है इस टेबल के अनुसार 7 से आठ हज़ार रुपये। तो दोस्तों इसका कोई कंक्लूजन नहीं है, ना ही इस बेस पर आपको मिलने वाली आगे पेंशन। सिर्फ ये चार्ट किसने बनाया है इसका कुछ पता नहीं है। तो दोस्तों एक और चीज़ आप नीचे देख रहे हैं, ये family pension है, यानी अट्ठाईस तीन सौ सत्तर का 60%। कैलकुलेटर में भी मैं आपको दिखाता हूँ, अट्ठाईस तीन सौ सत्तर, अट्ठाईस तीन सौ सत्तर का सिक्सटी परसेंट यानी सत्रह हज़ार बाईस, यही यहाँ पे मौजूद है सत्रह हज़ार बीस के आसपास, ऐसी सपा कर रखा है यहाँ पे। तो दोस्तों एक छोटी सी चीज़ मैंने आपको बताई इस टेबल के बारे में, इसलिए आप टेबल को रियल ना माने, ये टेबल फेक हो सकती है। इसके अकॉर्डिंग सेवन सीपीसी का फिक्सेशन जो इन्होंने किया है वो सेवन सीपीसी से और ज़्यादा कर रखा है, यानी सात से आठ हज़ार रुपये का यहाँ पे हर एक रैंक को मिल रहा है, जो कि पॉसिबल नहीं हो सकता सेवन सीपीसी में, क्योंकि सेवन सीपीसी में जो सिपाही नायक havildar आ रहे हैं उनकी ही पेंशन एक सिपाही की बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार, नायक इक्कीस हज़ार, havildar बाईस हज़ार, इतनी उनकी बेसिक पेंशन है सेवन सीपीसी में। तो जो पुराने वाले हैं उनकी भी इसी के अकॉर्डिंग फिक्स करनी है, जो अभी के सिपाही नायक havildar आ रहे हैं सेवन सीपीसी में। जो छठे पे कमीशन में आए, पाँचवें पे कमीशन में आए, फोर्थ पे कमीशन में आए, थर्ड पे कमीशन में आए, इन सब की पेंशन जो सेवन सीपीसी में पेंशन आ रहे हैं सिपाही नायक havildar, उनके अकॉर्डिंग फिक्स करनी है। तो दोस्तों इस टेबल का कोई मतलब नहीं है और ना ही इस टेबल के अकॉर्डिंग आपको आगे मिल पाएगी। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये video आप मुझे बताइए कमेंट करके। Video आपको अच्छा लगता है तो video को लाइक करें और चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much. और आप शेयर करिए video ताकि पता लग सके क्या इस टेबल का फॉर्मेट है और क्या चीज़ है इस टेबल में। तो थैंक यू सो मच.